नमस्कार दोस्तों दोस्तों स्वागत है एक और नई वीडियो में। इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा, अगर आप UPSC NDA या सीडीएस दोनों में से किसी भी चीज़ का फॉर्म भर रहे हैं ना, तो आपको एक Photo Upload करना है और एक Signature Upload करना है। देखिए Photo जो अपलोड करना है ना, Photo का जो डायमेंशन होना चाहिए मिनिमम 350 पिक्सल विड्थ होना चाहिए और 350 पिक्सल हाइट होना चाहिए, या मैक्सिमम आप 1000 पिक्सल विड्थ रख सकते हैं या एक हज़ार पिक्सल हाइट रख सकते हैं। इससे कम आपको रखना है, 20 से 300 केबी के बीच में होना चाहिए। Signature का भी डायमेंशन वैसा ही होना चाहिए, 350 पिक्सल विड्थ मिनिमम और 350 पिक्सल हाइट मिनिमम होना चाहिए, मैक्सिमम 1000 से कम होना चाहिए और 20 से 300 केबी के बीच अपलोड करना है। इसको कैसे Resize करके अपलोड करना है, इसके लिए आप मोबाइल फ़ोन से भी कर सकते हैं और लैपटॉप से भी कर सकते हैं। जिसके लिए आपको गूगल ओपन करना है और गूगल पे आपको सर्च करना है Resize इमेज। आपको Resize इमेज लिख के सर्च करना है। जैसे ही आप Resize इमेज लिख के सर्च करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे W W dot reduce image dot com का एक वेबसाइट आएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सिलेक्ट इमेज का ऑप्शन आएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद मान लीजिए कि मुझे ये इमेज अपलोड करना है। ये जो इमेज है ये एक दशमलव तीन एम बी का इमेज है और जो ये इमेज है ना, इस इमेज का जो मतलब विड्थ है वो 1226 पिक्सल है और 1312 पिक्सल हाइट है, एक दशमलव तीन एम बी का है। तो इसको हमको कम करना है। तो यहाँ पे जो हम आएंगे और यहाँ पे आने के बाद जो है ना, आप देखिए क्वालिटी 90 है और 90 क्वालिटी पे हम इसका Resize करेंगे तो ये जो है ना 145 केबी का होगा। तो हम यहाँ पे जो है ना इसको देखिए 145 केबी का आ गया। अगर मान लीजिए कि मुझे और केबी कम करना है तो हम इस क्वालिटी को यहाँ से 80 करेंगे और 80 करने के बाद हम यहाँ से Resize करेंगे। Resize करने के बाद ये देखिए 90 केबी का हो गया। तो इस तरह से आपको Resize करना है और यहाँ पे डाउनलोड इमेज के ऊपर क्लिक करना है। अब जैसे ही हम डाउनलोड इमेज के ऊपर क्लिक करेंगे तो हमको यूपीएससी पार्ट वन वाले फॉर्म को खोलना है और यहाँ पे चूज फाइल के ऊपर क्लिक करना है और डाउनलोड में आप ये देखिए ये मेरा इमेज है, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। ये क्लिक करने के बाद ये मेरा इमेज हो गया। अब यहाँ पे फिर से हम Resize इमेज वाले वेबसाइट पे आएंगे और यहाँ पे जो है ना इसको हम यहाँ पे Photo को कट करेंगे और Photo को कट करने के बाद यहाँ से हम सिलेक्ट इमेज के ऊपर क्लिक करेंगे और इमेज के ऊपर क्लिक करने के बाद जो मेरा Signature है, मान लीजिए कि ये मेरा Signature है, ये जो Signature है ये इकसठ सौ बीस पिक्सल गुने मतलब इकसठ सौ बीस पिक्सल इसका विड्थ है और इक्यासी सौ साठ पिक्सल इसका हाइट है, सात दशमलव तीन पाँच एम बी का है। हम नीचे में आएंगे और नीचे आने के बाद रिसोल्यूशन एंड यहाँ पे Resize इमेज के ऊपर क्लिक करेंगे। अब देखिए Resize इमेज के ऊपर क्लिक करने के बाद ये देखिए कितना केबी का हो रहा है, मैं आपको दिखा रहा हूँ। अब जो यहाँ पे जो है ना क्वालिटी को हम यहाँ से 80 को हटा के 40 करेंगे और 40 करके Resize के ऊपर क्लिक करेंगे। अब देखिए जो 40 के ऊपर हम करके Resize के ऊपर क्लिक करेंगे, ये जो मेरा है 290 केबी का आ रहा है, यानी कि अगर हम थोड़ा और केबी कम करना चाहें तो हम फिर से यहाँ पे इस पे आएंगे और क्वालिटी को जो है ना हम इसको 40 से कट करेंगे और यहाँ पे 30 करेंगे और 30 करने के बाद Resize करेंगे।
अब देखिए 30 करने के बाद जब हम Resize करेंगे, ये मेरा 235 केबी का आ रहा है, तो यानी कि 20 से 300 केबी का अपलोड करना है। तो हम यहाँ पे डाउनलोड इमेज के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो है ना यूपीएससी के वाले सेक्शन में आएंगे और सेक्शन में आने के बाद यहाँ पे हम चूज फाइल के ऊपर क्लिक करेंगे, अपलोड की इमेज के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम अपलोड इमेज के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप देखिए मैं जो है ये डेमो के तौर पे आपको दिखा रहा हूँ, तो मैं दोनों Signature का Resize नहीं किया, मैं दोनों Photo का ही Resize कर लिया हूँ। अब अगर आप इसमें कोई आपको डाउट लग रहा है तो आप इसमें से मतलब सुधार कर लेंगे। यहाँ पे देखिए री अपलोड का, यहाँ पे देखिए री अपलोड Signature या री अपलोड Photo. मैं ये फॉर्म नहीं भर रहा हूँ, मैं केवल आप केवल लाइव फॉर्म फिल करके आप लोगों को बता रहा हूँ ताकि आप लोगों को Process पता चल सके। तो आप लोग अगर सही लग रहा है तो आप यहाँ पे कंटिन्यू आगे बढ़े के ऊपर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद अपना फॉर्म भर लेंगे। तो आज की इस video में आपको पता चल गया कि Photo एंड Signature आप लोग कैसे Resize करके अपलोड करेंगे। अगर मेरी दी हुई जानकारी आपको पसंद आता है तो मेरे video को लाइक कीजिए एंड ऐसे ही इंफॉर्मेटिव video के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मैं आपसे विदा लेना चाहूंगा। तब तक आप लोग देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल form FILLUP kiknowledge। जय हिंद, जय भारत।